तो चलिए फाइनली यह मतन बनके हो चुका है रेडी हो गया है मतन भी बन गया रोटी भी बन गया कोई जुगार नहीं है तो इसी कुपर कूट लें तो इसको पीछी एका जिसे रोटी भेलते हैं तो चलिए देखिए किस तरीके से ट्रॉक डाइवर साहिब यहां पर मतन का म मसाला जिसको अभी कुटे थे पीशे थे तो चलिए अब हम भी टेस्ट करते हैं मतन ड्राइवर साहिब का रोटी कैसा बना हुआ है जिसमें आटा सांते हैं है कि हलो नमस्कार दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे नई वीडियो में तो दोस्तों आज मेरे साथ है कानपूर के ट्रट ड्राइवर यह बनाएंगे यह मतन करी काफी गजब का बनाते हैं तो चलिए आपको दिखातेे हैं कई तरीके से बनाते है और आज यहां पर दखे साहिप लग चुका जहां पर आज मटन बनने वाला है तो ड्रैवर साहब आज खाना आप खाली है अभी तक भुखे हैं नहीं अब नास्ता करिया है पिर पर नास्ता के खाना भी नाहाया कपराबडा दो है राढ़ी-ाड़ी साफ की ए मटन बंडा है आज मटन मनना है इसलिए यहाँ पर दिके सा ऑफ पहले बढ़ा बढ़े हैं तो लहसुन को काट के दाली है जिए आपके तो शारा को पुटना नहीं है काट के ही डालना है क्या है आपके भी दालना है ट्रक लाइन में आपका कितना दिन होगे ऑगा बी थारा साल गया तभी ट्रक लाइन में रहना कि दूसरे लाइन में भी जाना है दूसरे काँ पर हो ड् курुट अगर त्रक लाइन में जो söyle이ंका है अइसा अला हो जा पुरा परिवार में मतलब आप जैसे जा रहे हैं तो आपकी वाइफ आप दोनों मिलकर जा रहे इस अपने इंडिया में यह भी नहीं सकता है बाहर जगह यह है बाहर जगह इस चल रहा है कि हम बंगलावर में बंगलोर में है तो वह गया नाम है जो लड़कियां है अब प्याज काट रहा हूं प्याज काटियेगा कितना यूज कर रहे हैं तीन कुछों जाएगी कोई चार यहां है और मीट केसाफ होता है मेरी चोटी आली भूजाई यह है बच्चे बतीजें अब चाइब फोगरा लाया हाँ अबाट स्टेने इस अगर जाते ताफिवना की किलाटे नहीं और जोटी नहीं बनाते ले खाली मीट बनाते नहीं इस यह प्याज घटना शुरू कर दिया इंसान घटाब हो जाए घरमा नहीं पहुच पाऊगे मोटर बाद यह दसा होती है ट्रक लाइन में यह दसा होता कि घर में लोग मारा पढ़ा रहता है नहीं पहुच पाते हैं तो चलिए फाइनल इधर प्याज लगभबा गया है प् अब किस भी कुट के यूज नहीं करने वाले हैं ने त्यार हो गए त्यार हो गया है तो पुरा एकदम गुद्धा बला पिछलिये तो इसे आज कितने दिन बाद मटन खान है फिर से अब पंदा बिद दिना बलाया अरि भूशा हो गया है मटन क्या होगा है इसे अफ़िन को तीन वार तीन बार साफ करना है टीन बार साफ यह कुछ सा पीस है गुर्दा है दिल गुर्दा है यह फाइनल साफ हो गया पुरा पानी गार देते हैं इसका तो चले यहां पर देखे सारा सिस्टम हो गया है अब जला रहे हैं गैस जिसमें बनेगा मटन यह जल गया अच्छा आपके यूपी में भगोना बहुत ज्यादा चलता है क्या कराई नहीं चलते कराई खाली पूरी बरे घरा है बस नहीं तो हर चीज बनेगा तो भगोने अब इसमें जाएगा अब इसमें जारा तेल पर रहा है यह दक्क तो क्टा ख crown है यह ऌधा है है सटाउ में ऱर्थ यह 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 आना घंसा प्याम ये प्याज झा रहा है यह आ गया था आफ यह तो लेसुन डालने के तुरंत बाद प्यास डाल देते हैं तो है तो ब्ले फिर दानने के वाद अब अदरा गए अधराग है अधराग है अधराग हो वह सम्मिर्चा में अच्छा जो भी मसाला तयार किये ते काट के और यह वार्ट इस ही मसभे कई तो इसे नमक रखने का आपका जुगार बहुत बढ़िया है यह इसे दबा मेरा कभी है अब आप कि में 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 सब यही परता है यह अगया नम पुरा फड़े से नमक है ना इसलिए अब ढुस्को गलाए भडता है मीन अच्ऑ इसको कर दाए यह और हम घोछोफ पूरा अच्छे पड़ाने के बाद मध्थ पड़े लाधा तो थिलाल अभी कितने दें से घर नहीं गें दो मैंना हो घे तो मैना से घर नहीं गए बिलकुल प्रिक कि आप प्रिक कि अभाना जाएंगे विद्ध कि हुली के अब मेरा प्याज पक ड्लूट ग्या है प्याज पूरा गल गया था इसे प्याज गलने का कुछ भी काफी बढ़ियां होता है यह था कि आज लेचुन अद्रक सभी अच्छे सब गल गई अब डाले ने मतन जाएगा अब मतन जाएगा यह अगया मतन और यह कराई जाना इस्टार्ट हो गया हुँ तो फोरन उरन नहीं डालते डिरेक्ट मतन डालते हैं अब बिलकुल अलाग तरीके साब बना रहे मठन या गया तली जी आए फैनल कितना टाइम लगता है इसको बनने में गंडा लाग जाएगा इन अधना मेरे डी मसला दलिएगा अब मसला में क्या सब है भी यह दनिया है यह दनिया आ गया प्रक्ट बलाई शाई खिलाते है ला आधा भी दनिया अधनी लॉंग लाईची बड़ लाईची अधनी डाल मीश आधा डाल दीए और नो पने फैन अधना भी आधा रहे थे उत्यूंट अधने और चल्षा मतलभ की आधने आधा यह कुंसा मसला है यह मीट मसला ऩे फिर्षटल्आ में चलाए यां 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 veg यूटी वाले खे शरीज नाय हैं प्सक्साव मंदूपने मेर्य कातिमे यह मतर कीना नालिये पाइकट भी लेते हैं तो सब्जी में तो कम मसला डालते होंगे आई सब चलता है जब बिज बिज में इसको चलाते रहें इसको क्या करेगा अब इसको यह फार ने बाद होड़ा पूरा पूर के अब डाले अच्छा तब पे डाल देए तवे पे टिए गगा तब उसके के सि अब बड़ी पेशने लगाए दस मिनाट बाद देखें अब पूरा चेंज हो गया है और यहां पर गूट रहे हैं गरम मसाला तावा के ऊपर यह पर ही पूट रहे हैं तो इसे उपर कूट लें आप तो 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 इसे में पूट लेते हैं तावा यह उस पर नहीं हो पाया इसक तो इसे रोटी बिलते हैं तो चलिए देखिए कि इस तरीके से ट्रक डाइवर साहिब यहां पर मटन का मसाला तयार कर रहे हैं पूटने का विवस्था नहीं है तो यहां पर इसको पीछ रहे हैं आप गरम मसाला डालिएगा जिसको अभी पीशे थे वह डायरेक्ट मतन के नदर और आप जा रहा है यह तिद मसाला जो तियार किया थे हैं व्हाँ आप जिए सभी चला गया है अब इसको अच्छे से पकाना है किया पवास्थ मचा बाकी है कि हो गया और में चुछ नहीं जाएगा बने मिर्च जाएगा अच्रमेज वाली इसे काफिए कुमेंट आ जाना चाहिए बहुत दिन हो गया तो फैनल यह भी बंद आया और बंते हुए देखने में बहुत मजा रहा है तो चलिए देखते हैं किस तरह के शावर आगे का प्रोसेस हो पारा है तो यह ट्रक डाइबर सहब जो है फिलाल यूपी कानपूर के हैं उसी यह स्टैल में मतन ब दिया है और भी कर देता है अगर फैमिली साथ में राता तो आपको यह सब करने पर नहीं परता है इसा शिप्टम होनों चाहिए ट्रक ड्राइवर के लिए नहीं होगा नहीं होगा यह तो महिना में कम कम पंदरा दिन रेश्ट चाहिए सेलरी के साथ तब बढ़ियां है ट्रक डैवर के लिए लाइव कि बाड़ बार बंद हो जा रहा आपका गैस हावा लग रही चाहावा है कर दो पकना शरू हो गया है पुरा पानी छोड़ दिया है मटन पानी डाले की अभी डालना बादें तलना है दो पानी डाल दिया है तो यह लेकर मटन का खलाड एक बार चेक कर यह भी मटन पका नहीं फिर भी काफी बहतरी नहीं क्या है और ड्राइवर साहिब बोल्ड है कि इसको पकाने में एक घंटा लगेगा मीट मेरा त्यार हो गया है मीट पक गया है अब लाली में चड़ा रहे हैं पुरा नली छोड़ दिया इसे मटन क्या आप गरब मसाला लाश्न में नहीं डालते हैं यह ड इसको उतार रहे हैं पुरा मतन खोल गया है तो चले यह देखें मटन बनके हो चुका है रेडिव और इसको उतार दिये हैं इसे बार बार आपका गैस बंद हो रहा है है बहुत प्रेसानी है लाइप में तरही तो दिक्कत होती है जाने का कि यह अगया है इसे गारी में लगाते होंगे तो कभी आग लगने का भी डर रहता होगा हां लिग घंडी बार नीचे ए जल्डा है जल्डा है जल्डा है जल्डा है हम यह रोटी बन के अड़ी डिर लगेगा टोसलिए फाइनलि ये मटन बन के हो चुका है एडिफ्रढे सब्सक्राोत्स बैटल लगेगा मतन भी बन गया रोटी भी बन गया वह जोगा है Maar आपको नलीवला पसंद है क्या हाँ परसंद हमें सब्सक्राइब बस हो गया फिलाल खाएंगे तो फिरोड लेंगे उसे ड्राइबर साहिब के पास सिर्फ दो बरतने कि इधार एक इधार आप इसी में खाईए गाज इसी में खाते भी है अब दोन वागरा जाते हैं तो फैनली ये प्लेट लग गया है तो चलिए अब टेस्ट करतें क्या उसके बाद हम टेस्ट करेंगे निजिए आप कठोता में खा रहा है जिसमें आटास आंते हैं कि बढ़िया है कि बढ़िया है कि पिस पका हुआ है तो चलिए अब हम भी टेस्ट करते हैं मतन और यह लेक्षिए रोटी ड्राइवर साहिब का रोटी कैसा बना हुआ है एक दम तोड़ा मोटा रोटी है यह रोटी बनाते हैं यह रोटी आया साथ में आए यह जर्वी मिला है बेसन भी मिला हुआ है और यह रोटी में आए ग्रेवी तो चलिए खाते हैं काफी बढ़ियां है काफी बढ़ियां है काफी बहतरीन स्वाद आरा इसमें घ्रेवी में अब आपको दिखाते हैं पीस वैसे हमसे रुखा नहीं जा रहा है सास्वाद है जा आगया यह देखे पीस यह देखे जा चोटा चोटा नली कर वाली है सब आप चोटी चोटी करा दें अब पक गया राम चराम से चूट गया देखे तो इसको क्या करें हम रोटी लेंगे और यह आया पीस कि मज़ा आजाता है खाने में कि मिलाओ आजाओ आगया इसे खाडा खाडा जो गरम मसाला दाडा है तो अजा रहा है अच्छाण दाड़ादे नहीं हम लोग माना ख़डे डारते नहीं हम बंच हे ना तो यह ना बुंजा तो आप अधोरा तो मिलबपीस लें उसका टेस्ट आल गई आए भूरा खुल प था जिखेसे के बाद उमें मेटार हो तो बेकार हो जाता है खाल में अचया है फंदा यह आपा तो उत्ता नहीं आपा है उजेशे ड्राइवर साहिब को इम नंमर दे दिए पिछले बार को आए थे तो ड्राइवर साहिब आए आज सुबह सुबह कॉल कि आज आईए यहां प दो पका हुआ हुआ अच्छे से उआने में बगिए लग राइस फाने महाँ लग लग राया एक लाइस बार यह लेशन नहीं डालें किला है फ्राइब यह मजा आ जाता है तो हम क्या और हम से प्लेट करेंगे एक दू-प्राइब शपयाएं गडरा डर्साहिए यह आप फिर परसो आप भर खाईए मतन का पी समझाता नहीं है रेवी हमको बहुत मस्त ले रहा है जो को रेवी रोटी हम खाएंगे जो कुछ है मतन का पी बराशी जैनल लेकिन ग्रेवी में स्वाध होना चाहिए है तो चलिए मिलते हैं आप से नेक्स्ट व्लोग में तब तक लिए झाल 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 झाल